Hello traders and welcome to the studio members. Bank Nifty को आज के दिन हमने ट्रेड किया था, काफ़ी अच्छा सेटअप था। स्टॉक्स भी हम देख रहे थे मॉर्निंग से, बट स्टॉक्स समझ में नहीं आ रहे थे कि कौन से स्टॉक हम ट्रेड करें। हालांकि थे काफ़ी स्टॉक्स, बट वो एक, एक अंदर से एक मन नहीं हुआ। सो बैंक निफ्टी को हमने ट्रेड किया, इसके अंदर पूरे टारगेट वगैरह अपने मिल चुके हैं। अभी आगे की वीडियो में एक एक चीज़ एक्सप्लेन करेंगे, higher and lower time frame and overall सारी चीज़ें। बट यहाँ से अब एग्जिट करने का टाइम हो चुका है, तो स्क्वायर ऑफ हम करेंगे जस्ट इसको स्क्वायर ऑफ, ओके प्लीज़ अभी इसको भी निकाल देते हैं, चलिए ठीक है। सो 2000 प्लस का आज का जो ओवरऑल प्रॉफिट है 2000 प्लस के आसपास का अपना प्रॉफिट है एंड काफ़ी एक स्मूथ ट्रेड था। मॉर्निंग की जिसे कैंडल के बारे में हम डिस्कशन आपसे आज के दिन करने वाले, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट कैंडल है। आप चाहो तो डेरिवेटिव्स में, चाहो तो स्टॉक्स में, हर हर जगह वो कैंडल काम करती है। वीडियो को ध्यान से देखिएगा, वीडियो अच्छा लगता है तो उसको लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा और अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक्स एंड स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। पहले भी काफ़ी बार हमने आपको बताया है कि मॉर्निंग की एक सबसे इंपॉर्टेंट कैंडल, सबसे ज़रूरी कैंडल होती है वो कैंडल जो अभी हम आपको बताएंगे। अगर हम गलत नहीं हैं तो पहले भी इस कैंडल का जिक्र हम काफ़ी बार आपसे कर चुके हैं। आज हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि आज का ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए भी हमने इसी कैंडल का यूज़ किया है। कोई भी एक कैंडल, कोई भी सिग्निफिकेशंस जिसका कि आप लोअर टाइम फ्रेम पर यूज़ करो, उसके अंदर बस एक ही मैंडेटरी चीज़ होती है, ज़रूरी चीज़ यही होगी कि आप उसका यूज़ हायर टाइम फ्रेम के अपने प्री डिफाइंड लेवल के पास में करो, तभी वो पावरफुल होती है। अदरवाइज़ फिर इस तरह की कई सारी कैंडल्स आपको बनती हुई नज़र आ जाएंगी। जैसे कि हमने बैंक निफ्टी को आज के दिन ट्रेड किया। बैंक निफ्टी के अंदर सबसे पहली चीज़, अभी भी हमने एक वीडियो बना करके अपलोड किया था जिसमें सेम वीडियो था, सेम एनालिसिस थी, वो लाइव मार्केट का था। सो इसको हम वापस से री रिकॉर्ड कर रहे हैं। हमारे पास सबसे ज़रूरी जो कैंडल है वो ब्लैक वाली, ये वाली कैंडल है। दो रीज़न है इस ब्लैक वाली कैंडल के इंपॉर्टेंट होने के। सबसे पहला, एक तो ये कैंडल मेरा स्विंग बना रही है। यहाँ पर आपको डाइवर्जन देखिए दिख रहे होंगे कि प्राइस तो आपका अप साइड की तरफ गया है बट वॉल्यूम्स नीचे की दिशा में गिरी हैं। यहाँ पर देखिए वॉल्यूम्स नीचे की दिशा में गिर रही हैं बट प्राइस अपनी एक रेंज के अंदर रुका हुआ है और वो रेंज कौन सी है हमारी, ये वाली कैंडल। ये जस्ट प्राइस ना तो इसके लो के नीचे निकल रहा है और ना ही इस साइड से लो के नीचे निकल रहा है एंड प्राइस ने इस हाई के ऊपर जाकर के क्लोजिंग दे दी। ठीक है ना, सिंपल सी चीज़ें देखिए, हम कुछ नहीं कर रहे हैं, सिर्फ अपनी इस कैंडल के थ्रू बस रीडिंग कर रहे हैं कि ये एक ब्लैक वाली कैंडल है, प्राइस इसके पहले हमारी इस कैंडल के नीचे नहीं निकला है और अब इसने क्या किया कि हमारी इस ब्लैक वाली कैंडल के हाई के ऊपर में जाकर के क्लोजिंग दे दी यहाँ पर। अब अगर ये स्ट्रॉन्ग है, लास्ट वीडियो में यही हुआ था, हमने इसीलिए इसलिए हम इसको री रिकॉर्ड करें क्योंकि लास्ट वीडियो में हम इन कैंडल्स को बहुत अच्छी तरह से डिफाइन नहीं कर पाए थे, एक्सप्लेन नहीं कर पाए थे। प्राइस अप साइड की तरफ गया है, लेकिन आप देखोगे कि ब्रेकआउट जो हुए हैं ये डाइवर्जन के साथ हुए। प्राइस तो मेरा अप मूव दिखा रहा है, हालांकि ये ब्लैक कैंडल है, बट आपको मालूम है कि ये एक बियरिश कैंडल है। कैसे, अगर हम प्रीवियस कैंडल से इसको कंपेयर करेंगे, हाइज अप साइड की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं, लोज अप साइड की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं। है ये ब्लैक कैंडल बट ये एक बुलिश कैंडल है अगर हम इसको कंपेयर करेंगे अपनी प्रीवियस कैंडल्स के साथ में।
तो अगर प्राइस हमारा अप साइड की तरफ गया है, इतने दिन से नहीं जा रहा था और last two to three days back price हमारा अप साइड की तरफ गया, तो फिर इसको ऊपर निकल जाना चाहिए। वापस से प्राइस हमारा उसी सेम रेंज के अंदर क्या करने आ रहा है, ये सिर्फ ऑब्जर्वेशन करने की चीज़ें हैं। जब सेटअप दिखे ट्रेड मारो, जब भी एक सेटअप अच्छा दिखे आपको आप ट्रेड मार दो, रोज़ रोज़ नहीं। जब अच्छा सेटअप दिखे आप तब ट्रेड मारो। एक सही समय, एक सही हिट पॉइंट का जस्ट वेट करना है, ये नहीं आंख बंद करके बस जब मर्जी तब स्टार्ट हो गया। हम भी कोशिश करेंगे स्टॉक्स की ट्रेडिंग अपनी कंटिन्यू रहेगी, कभी-कभी मौका लगेगा तो फिर हम ऑप्शंस को भी ट्रेड करेंगे एंड ऑप्शंस को भी Trade करके हम आप लोगों को दिखाएंगे। अब यहाँ पर क्या किया है मार्केट ने लास्ट ट्रेडिंग सेशन, यानी कि ट्रेड तो हमने आज के दिन किया है, बट उसके पहले देखिए मार्केट ने यहाँ पर क्या किया था और आज के दिन क्या किया है। लोअर टाइम फ्रेम पर हम आ जाएंगे, यहाँ पर देखिए लास्ट सेशन में मार्केट ने इस रेंज के नीचे आकर के क्लोजिंग कर दी है ना, यहाँ पर क्लोजिंग कर दी, वापस रेंज के नीचे क्लोजिंग का मतलब समझ रहे हैं ना। ये देखिए जो लास्ट कैंडल बनी हमारी इस रेंज के नीचे बनी है, मूवमेंट दिखाया, प्राइस देखिए वापस से मेरा अप साइड की तरफ गया और फिर से नीचे की दिशा में गिर गया। अभी तक समझ में आया ना कि डे टाइम फ्रेम पर हमने इसके अंदर अपने एक लेवल मार्क कर लिया। अब हमें जो ट्रेड एग्जीक्यूट करना है, क्योंकि लास्ट सेशन में भी हम देख रहे हैं कि प्राइस ने इस वाले लेवल को नीचे की तरफ ब्रेक किया, ऊपर की दिशा में गया, क्लोजिंग नहीं कर पाया, क्लोजिंग इसने डाउन साइड की तरफ ही कर दी। आज मार्केट ने क्या किया है, एक ओपनिंग, आप जब एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करोगे, सारे जितने भी पॉइंट ऑफ व्यू हो सकते हैं उतने पॉइंट ऑफ व्यू से हम आपको बता रहे हैं। तो एक देखिए, एक तो ये मेरा ट्रेंड लाइन बनी, हमें कंफर्ट नहीं लगता है इसके अंदर ट्रेंड लाइन से यूज़ करने का। ट्रेंड लाइन के अपने कुछ रूल्स होते हैं, बहुत हार्ड रूल होते हैं, बहुत अच्छे अच्छे इसके नियम होते हैं। ट्रेंड लाइन को उस नियम के साथ अगर यूज़ करो तो ही वो वर्क करेगी, वरना ऐसे नहीं कि जहाँ मर्जी आपने एक लाइन और एक जिधर मर्जी आपने एक लाइन खींच दी और वो आपके अकॉर्डिंग चल जाएगा, ऐसा नहीं होगा। वरना क्या होगा ना, अच्छा प्राइस नीचे आ गया, ठीक है इसको ऐसे कर लें, फिर प्राइस नीचे आ गया, अच्छा ऐसे कर लेते, फिर प्राइस नीचे आ गया, फिर आप बढ़ाते चले जाओगे, वो कब ब्रेक होगी, कब फेल होगी, कब पास होगी आपको मालूम ही नहीं। तो इसीलिए ट्रेंड लाइन का बहुत कम। अब देखिए आज हमने ट्रेंड लाइन का यूज़ किया, ट्रेंड लाइन के ऊपर एक अच्छा वीडियो हम आप लोगों को बना के आप एक अच्छा वीडियो बना करके आप लोगों के साथ शेयर करेंगे, आप देखना उसको, पता चलेगा कि ट्रेंड लाइन के क्या रूल्स होते हैं, क्या नियम होते हैं, कैसे यूज़ की जाती है। तो एक तो ये हम देख रहे हैं कि प्राइस हमारा नीचे की दिशा में गिर रहा था, एक इसने मोमेंटम हमें अपसाइड की तरफ दिखा और वापस से प्राइस यहाँ पर आकर के क्लोज हो गया। पहली चीज़, सबसे पहला, सबसे बेसिक। अब हम देख रहे हैं कि प्राइस हमारा अप साइड की तरफ जा रहा है, प्राइस हमारा ऊपर की दिशा में गया, नीचे गिरा, फिर से ऊपर गया, फिर से नीचे गिरा। हमारे लिए जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कैंडल होती है वो है ब्लैक वाली कैंडल, 9:45 की कैंडल। इसका अपना सिग्निफिकेशन होता है, इसमें वॉल्यूम के भी रोल प्ले होते हैं, वॉल्यूम्स के साथ इस कैंडल को मिला दें तो ये बहुत स्ट्रॉन्ग कैंडल बन जाती है। वॉल्यूम्स को ऐड नहीं करेंगे हम इसके अंदर।
जस्ट 9:45 की कैंडल आप ये मान करके चलो कि ये मॉर्निंग की सबसे स्ट्रॉन्ग कैंडल होती है और बहुत बार ऐसा होता है कि जिस साइड में 9:15 की कैंडल ब्रेक हो जाएगी पूरी मार्केट आपको पूरे दिन उसी दिशा में दिखाई पड़ेगी। आज भी अगर आप देखोगे ना तो प्राइस ने 9:15 को नाइन, 9:45 की कैंडल को अप साइड की तरफ ब्रेक किया ऊपर की दिशा में, बट यहाँ से हम इसको नहीं ले सकते क्योंकि प्राइस का जो ओवरऑल मोमेंटम है वो डाउन साइड की तरफ, पूरा मोमेंटम डाउन साइड की तरफ है। हम देख रहे हैं कि डे टाइम फ्रेम पर, अभी आपने देखा ना कि हायर टाइम फ्रेम पर प्राइस हमारा क्या कर रहा है, उसने अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक किया था, यहाँ से अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक करके ऊपर की तरफ गया और फिर से रेंज के नीचे आ गया। तो हायर टाइम फ्रेम पर तो हम देख रहे हैं कि ये वीक है, तो इसके अंदर बाइंग करने का तो कुछ कोई तुक बनता नहीं है। हमें मालूम है कि हमारे पास मेरे डे टाइम फ्रेम का लेवल आ गया है एंड मॉर्निंग की जो सबसे इंपॉर्टेंट कैंडल है हम उसको भी देख रहे हैं। तो अब इस इंपॉर्टेंट कैंडल का यूज़ हमें करना कैसे है, हम इसका यूज़ करेंगे अपनी दिशा में, जिस दिशा की तरफ हम ट्रेड एग्जीक्यूट करना चाह रहे हैं उस साइड में अगर मूवमेंट होता हुआ नजर आएगा ना, तब हम इसका ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे। इस एक कैंडल, सिर्फ इसी एक कैंडल के थ्रू। कुछ नहीं करना है आपको, बिल्कुल एनालिसिस नहीं करनी है। आप सिर्फ ये करो कि जिधर भी 9:15 की कैंडल आपकी ब्रेक हो जाए आप उधर ट्रेड मार दो। आप देख लेना, सेप बहुत ज़्यादा नहीं बट 70 टू 80% चांस ऐसा होगा कि प्राइस उसी दिशा में भाग जाएगा, जिधर ब्रेक होगा उधर भाग जाएगी मार्केट। लेकिन ऐसे नेकेडली तो यूज़ करना नहीं है, ये एक एडिशनल यूज़ होगा आपका, एक्स्ट्रा कंफर्मेशन के लिए हम इसका यूज़ करेंगे। 9:45 की कैंडल नीचे की दिशा में ब्रेक हुई, हायर टाइम फ्रेम का मेरा ये वाला लेवल है, ब्लू वाली लाइन, उसके भी नीचे की दिशा में मार्केट आई है। इसके बाद में हम देख रहे हैं कि जो ट्रेंड लाइन अभी हम लोगों ने देखी थी उस ट्रेंड लाइन को भी सेम कैंडल ही ब्रेक कर रही है। यहाँ पर देख रहे हैं ना, तीन तीन कंफर्मेशन है और जो सबसे बड़ी कंफर्मेशन हायर टाइम फ्रेम पर हम देख रहे हैं कि प्राइस हमारा नीचे गिर रहा है। बाई नहीं करना है, हमें सेलिंग करनी है। इसको बोलते हैं एक अच्छा setup. Just wait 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 करो। बहुत बहुत ज़्यादा लॉट के साथ थोड़ी ना, तो एक लॉट के साथ काम किया। और अभी हम यही कोशिश करें कि थोड़े दिन तक जब भी हम आपको ऑप्शंस के ट्रेड करके दिखाएंगे ना, तो वो एक या फिर बहुत ज़्यादा दो लॉट के साथ ही हम करें। हमें, हम बहुत बड़े बड़े लॉट्स के साथ में अभी काम नहीं करेंगे। तो ऑप्शन अपने स्टॉक्स के ऊपर जिस तरह से हमारी प्रैक्टिस है ये कंटिन्यू रहेगी। जब जब हमें मौका मिलेगा हम ऑप्शंस को ट्रेड करके आप लोगों को दिखाएंगे, जिससे कि ये भी समझ में आए ऑप्शंस को भी ट्रेड करना है तो एक, एक प्रोफेशनलिज्म के साथ में। चार्ट एक ही है, मेरा बैंक निफ्टी मेरे लेवल पर आएगा और आएगा, ये ज़रूर ज़रूर आएगा मेरे लेवल पर। बहुत सारे यहाँ पर ट्रेड के कंफर्मेशन है। बैंक निफ्टी में भी ऐसा है कि हम अगर चाहें तो उसको रोज़ ट्रेड कर सकते हैं, रोज़। इसका ओ आई डाटा है, ऑप्शन चेन है, नेचुरल नंबर्स हैं, गैन लेवल्स हैं, प्राइस एक्शन है, हम उसके अकॉर्डिंग रोज़ ट्रेड कर सकते हैं। डेली हम निफ्टी और बैंक निफ्टी को ट्रेड कर सकते हैं। लेकिन दो चीज़ें जिस वजह से हम ट्रेड नहीं करते हैं, एक तो हमारा अपना पर्सनल हम इस वक्त इस वक्त हम डेरिवेटिव्स को ट्रेड नहीं करना चाहते। दूसरा, जब ज़्यादा confirmation confirmation in the sense कि जब हम कंफर्टेबल ज़्यादा फील करते हैं, जिस दिन ये हमको हमारे एग्जैक्ट लेवल पर मिलता है, हम तभी ट्रेड करते हैं। अदरवाइज जैसे one is to one, one is to two अगर मारना हो तो हम रोज़ के रोज़ ट्रेड मार सकते हैं बैंक निफ्टी और निफ्टी के अंदर, ज़रूरत नहीं है उस चीज़ की। सिंपल, अब हमें जो ट्रेड मारने हैं, हमने अपना एक लेवल मार्क कर लिया। अब हम लोअर टाइम फ्रेम पर गए, हमने वहाँ पर अपने दो तीन कन्फर्मेशंस लिए। एक तो 9:45 की कैंडल के नीचे मार्केट निकली, यहाँ से हमने उठाया और नीचे कर दिया शॉर्ट स्टॉप। और टारगेट जो हमने लगाया था जस्ट हमारा डे लो। डे लो क्यों? क्योंकि कल मार्केट गिरते गिरते इसी जगह से ऊपर की तरफ गई थी, यहाँ ही, और यहाँ से ये अप साइड की तरफ चली गई। तो कहीं ना कहीं यहाँ से इसको बायर्स मिले ना, बायर का मतलब ये मेरा सपोर्ट बन गया। यहाँ पर कल के कुछ सपोर्ट्स हैं, मतलब कई सारी क्वांटिटीज़ में यहाँ पर बाइंग हो रखी है। जब प्राइस हमारा यहाँ से ऊपर की तरफ गया और वापस से रिट्रेस होने के लिए नीचे की तरफ आया ना, तो फिर हमने यहाँ पर अपने जितने भी टारगेट थे सारे के सारे अपने लेवल के नीचे ही बुक किए थे, ऊपर की तरफ नहीं, लेवल के नीचे बुक कर लिए। फिर देखिए प्राइस रिट्रेस होने के लिए ऊपर की तरफ गया, स्टॉप लॉसेस लिए और फिर से नीचे गिर गया, हम यहाँ पर निकल गए थे। तो ये ओवरऑल सेटअप था आज का। और जिस एक इंपॉर्टेंट कैंडल के बारे में मैं आपको बता रहे ना, आप चाहो तो जितने पीछे जा सकते हो, बहुत ज़्यादा बैक टेस्ट हम नहीं करेंगे। यहाँ से आप आ जाओ, देखिए 9:45 की कैंडल जस्ट आप मार्क करो, चाहे स्टॉक हो चाहे डेरिवेटिव्स हो, कुछ आप जस्ट मार्किंग करो। 9:45, 9:45, 9:45। ये देखिए प्राइस ने अगर हाई की तरफ क्लोजिंग दे दी है, अभी हमने जैसा बताया, तो बहुत ज़्यादा हद तक चांस है कि प्राइस क्लोजिंग ऊपर ही मारेगा। लेकिन फिर से हम बोल रहे हैं इसका एडिशनल कंफर्मेशन के लिए यूज़ किया जाएगा। इसके पहले भी बहुत सारी रीडिंग्स होती हैं जो कि आपको higher and lower time frame पर कर लेनी होती हैं। इसके बाद में फिर से देखिए हम क्या करेंगे ना, जस्ट 9:45 की कैंडल, आप इसका बैक टेस्ट कीजिएगा। 9:45 के नीचे हाई की तरफ हमारी क्लोजिंग इसने, पूरे दिन मार्केट ऊपर की तरफ है। फिर से आप देख लो 9:45, 9, जस्ट आपको 9:45 की कैंडल ही मार्क करनी है। 9:45, ये 9:45 लीजिए, ये मार्केट है। लास्ट के सेशन बिल्कुल यहाँ से मार्केट फिर नीचे गिर गई है, लेकिन पूरे दिन देखिए मार्केट ऊपर ही रहा है। इतना कौन वेट करेगा? ये बैंक निफ्टी है, यहाँ पर अगर आपको चार ये दो या चार कैंडल्स का मूव मिल गया ना, मतलब दिन बन गया आपका। आप आई एम डैम श्योर कि इतना बड़ा मूव भी आप कैश नहीं करोगे। एक दो तीन कैंडल बन गए, आप निकल जाओगे बाहर। 101% सारे ट्रेडर्स नहीं, लेकिन मैक्सिमम ट्रेडर्स एक दो तीन आउट आउट।
और अगर आप अकलमंद हो तो फिर पूरे दिन अपना कंप्यूटर स्क्रीन ऑन नहीं करोगे। ये पावर होती है 9:45 की कैंडल्स की। ये टूल है, बहुत छोटा सा टूल है, इससे भी अच्छे अच्छे और इससे, इससे पावरफुल टूल्स हैं जिसका कि यूज़ हम लोग अपने सेशंस में, इंटरडे सेशंस में और टेक्निकल एनालिसिस के अंदर करते हैं। ये तो बैंक निफ्टी का चार्ट है, आप कोई भी स्टॉक उठा लो, बीपीसीएल है, ब्रिटानिया है, ये क्या है, ये तो सीसीएल है, कार्निवल कॉर्पोरेशन, ये ब्रिटानिया है। हम ज़्यादा इसके ऊपर नहीं, सिर्फ आज का चार्ट हम आपको दिखाएंगे। अगर ये ब्रिटानिया है तो आज 9:45 की कैंडल, ये 9:15 है, मार्किंग हम सारी रिमूव कर देते हैं और सिर्फ 9:45, ये लीजिए 9:45, कुछ नहीं किया हमने, जस्ट 9:45 की कैंडल को मार्क, मार्केट पूरे दिन नीचे ही रही है। और कर लीजिए आप, और बैक टेस्ट कर लीजिए इसका। कार्निवाल कॉर्पोरेशन, सिप्ला है, सिप्ला में हमें कुछ नहीं करना, जस्ट हम 9:45 की कैंडल मार्क करेंगे, 9, ये लीजिए हो गया। एंट्रीज चाहिए बस हमें, एंट्रीज जो मिले वो 978, 972.80 इसके पास के रिट्रेसमेंट पर ही मिले यहाँ पर, तभी मज़ा आएगा। स्विंग के ऊपर ऐसे लगा करके आप मज़े लो, विश्वास रखो PRICE ACTION के ऊपर जब हम लोग आ रहे हैं तो विश्वास रखो इसके ऊपर। ये कोई शॉर्टकट नहीं है, किसी तरह का कोई इसके अंदर वो नहीं कि आए और बस मज़ा आ गया। अभी भी इस कंडीशन में आ जाने के बाद में भी इतना प-, इतन, इतने ट्रेड्स की प्रैक्टिस हो जाने के बाद भी ऑप्शन में अभी हमारा अभी जो अपना टारगेट है अपने लेवल पर हम नहीं पहुँचे हैं। और धीरे-धीरे फिर हम लोग कोशिश करेंगे कि ऑप्शंस और स्टॉक्स इन दोनों में ही एक कोऑर्डिनेशन बना करके दोनों के ट्रेड्स को एक साथ ही हम लोग कंटिन्यू करें। Okay, so thanks. And Telegram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में, TELEGRAM CHANNEL आप ज्वाइन कर सकते हो। कुछ भी इन्फॉर्मेशन जो हमें आप लोगों तक पहुंचानी होती वो हम टेलीग्राम के थ्रू पहुंचा देते हैं। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks and we will meet again.